अगर नहीं बनाया है इन पकौड़ों को तो तैयारी कर लीजिए इसे बनाने की। रेसिपी शेयर कर रही हूँ। घर में बनाकर बच्चों और बड़ों के साथ बारिश का पूरा आनंद लें और साथ में चाय और कॉफ़ी ज़रूर बनाएं, क्योंकि इसके बिना तो पकौड़ों का मज़ा अधूरा है। चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए Vegetarian food by Neena को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि यहाँ पर मिलती है आपको नई नई और झटपट तैयार होने वाली आसान रेसिपी। हेलो दोस्तों, मैं हूं नीना, वेजिटेरियन फूड में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। पैन में डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल, चौथाई चम्मच हींग और एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा क्रैकल होने के बाद डालेंगे इसमें 2 मीडियम साइज़ के बारीक चॉप किए हुए प्याज। प्याज को हम सौटे कर लेंगे। प्याज सौटे हो चुके हैं। अब इसमें डालेंगे हम 5 से 6 छोटे बड़े साइज़ के मिलाकर उबले हुए आलू हैं। इन्हें हाथों से ही फोड़कर इसमें डाल देंगे। डालेंगे स्वादानुसार नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे और मिलाते हुए आलूओं को थोड़ा भून लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिल चुकी है, आप देख पा रहे होंगे। और डालेंगे इसमें थोड़ा सा ग्रेट करके अदरक को, थोड़ा सा हरी मिर्च, इसे कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और आधा चम्मच चाट मसाला। इन सारी चीज़ों को भी हम अच्छे से मिला लेंगे। आलू बनकर तैयार है। अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। लिए हैं यहाँ पर 4 बड़े साइज़ के प्याज। इन्हें हम मोटे मोटे स्लाइस में काट लेंगे। बीच वाले पार्ट को हटा देंगे और इसके छल्लों को खोल लेंगे। इस तरह से हम प्याज की रिंग्स को बना लेंगे। 3 प्याज की रिंग्स हम बना लेंगे और एक प्याज को हम अभी रहने देंगे।
ये बीच वाला पार्ट एकदम उछल के निकल जाता है, भाई बहुत बड़ा शैतान है। कोई बात नहीं, मैनेज करना आपका काम है। सारे रिंग्स को मैंने निकाल लिया है और एक बची हुई प्याज को हम बीच से काट कर पतले पतले लच्छे में काट लेंगे। कटी हुई प्याज को हाथों से मसल कर इसके लच्छों को अलग कर लेंगे और अलग करने के बाद इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। लिए हैं दो बड़े साइज़ के टमाटर, इसे भी हम स्लाइस में कट कर लेंगे। स्लाइस थोड़ी मोटी रखेंगे, आप देख सकते हैं। नीचे वाले पार्ट को हटा देंगे और अब स्लाइस के बीच के पल्प को हम निकाल लेंगे। चाकू की हेल्प से भी आप इसे निकाल सकते हैं, बहुत इजीली निकल जाते हैं। और इस तरह से सभी टमाटर के स्लाइस को हम तैयार कर लेंगे। टमाटर के सभी रिंग्स बनकर तैयार है और बचे हुए पल्प से या तो आप किसी सब्जी में इसका यूज़ कर सकते हैं और या फिर धनिए के साथ पीसकर पकौड़ों के लिए चटनी को तैयार कर सकते हैं। अगर आप इसकी तैयारी पहले से कर रहे हैं तो इसे काटने के बाद फ्रिज में रख दें। प्याज के रिंग्स को भी हम एक बर्तन में रख लेंगे। एक बोल में लिया है पानी और लिया है एक मोटे छेद वाला ग्रेटर। इसमें आलू का लच्छा बहुत अच्छा बनता है। 3 बड़े साइज़ के आलूओं को लिया है और इसके अब हम लच्छे बना लेंगे। ये ग्रेटर बहुत ही अच्छा होता है, इससे लच्छे बहुत ही अच्छे निकलते हैं। अगर आपको आलू नमकीन का लच्छा बनाना हो या दाल मोठ में डालने के लिए आलू लच्छा बनाना हो या और भी किसी चीज़ का लच्छा निकालना हो तो ये ग्रेटर बहुत ही काम का है। अगर मिल जाए तो इसे ज़रूर ख़रीदें। लच्छा बनकर तैयार है। इसे हम डाल देंगे पानी में, जिससे ये काले ना पड़ने पाए। और इसी तरह से बाकी के लच्छे भी हम निकाल लेंगे।
सभी लच्छे बन चुके हैं। अब इसे हम मसल मसल कर अच्छे से इसका सारा स्टार्च निकाल देंगे और 2-3 पानी से अच्छे से वॉश करके स्ट्रेनर में डालकर रख देंगे, जिससे इसका सारा पानी निकल जाए। अब लिए है प्याज और आलू की स्टफिंग। एक एक करके हम प्याज के छल्लों में आलू की स्टफिंग को भरते जाएंगे और पकौड़ों के लिए तैयार करते जाएंगे। और ये काम हम पहले ही कर लेंगे, जिससे पकौड़े बनाना आसान हो जाता है। इसी तरह से सारे प्याज को हम तैयार कर लेंगे और ठीक इसी तरह से हम टमाटर के छल्लों को भी आलू की स्टफिंग से भरते हुए रख लेंगे। दोनों चीज़ें बनकर तैयार हैं। अब हम लेंगे आलू के लच्छों को। इसका सारा पानी निकल चुका है। इसे अब हम बोल में डालेंगे और बोल में डालने के बाद जो हमने प्याज के लच्छे बनाए थे उसे भी इसमें मिला लेंगे। डालेंगे थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च, कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। कटी हुई बारीक हरी धनिया और 1 टेबलस्पून खड़ी धनिया को हम हाथों से क्रश करके इसमें डालेंगे। इसका फ्लेवर इन पकौड़ों में बहुत अच्छा जाता है। डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 4 से 5 चम्मच बेसन। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद हाथों से इसे मिलाएंगे। डालेंगे स्वादानुसार नमक, जिसे बताना मैं भूल गई थी, कोई बात नहीं, गलतियां हर किसी से होती है। नमक डालने के बाद अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसे कवर करके 10 मिनट के लिए हम रख देंगे। अब बनाते हैं पकौड़ों के लिए बैटर। यहाँ पर लिया है 1.5 कप बेसन। डालेंगे 1 चम्मच अजवाइन को हाथों से क्रश करके, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर और 1 चम्मच लहसुन का पाउडर। आपके पास नहीं है तो 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट डाल सकते हैं और नहीं खाना चाहते तो स्किप कर सकते हैं। स्वादानुसार नमक डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे हम गाढ़ा बैटर बना लेंगे। पानी थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, वरना बैटर पतला हो सकता है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और बैटर को लम्स फ्री बनाते जाएंगे। बैटर बनकर तैयार है। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ना तो बहुत ज़्यादा पतला है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। बैटर बनकर तैयार है। डालेंगे इसमें भी हरी मिर्च, अगर आप नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। डालेंगे कटी हुई बारीक हरी धनिया। इन दोनों चीज़ों को भी अच्छे से मिलाकर बैटर को फेंट लेंगे। और अब यहाँ पर जो हमने आलू और प्याज के लच्छों को रखा था उसमें डालेंगे 4 से 5 टेबलस्पून चावल का आटा और 2 टेबलस्पून अरारोट। इससे पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। और इन दोनों चीज़ों को हम पकौड़े डालने से पहले ही मिलाएंगे, बहुत पहले से मिलाकर नहीं रखेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म कर लेंगे। मस्टर्ड ऑयल में बना रही हूँ। 2 बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल को हम बैटर में डाल लेंगे। इससे पकौड़े सुपर क्रिस्पी बनते हैं। ऑयल डालने के बाद इसे अच्छे से फेंट लेंगे और उसके बाद इसी बैटर से ऑयल का टेम्परेचर चेक करेंगे। ऑयल बिल्कुल गर्म है। अब हम एक एक करके जो भी पकौड़े हमें पहले खाने हैं उनको बैटर में कोट करते हुए डालकर क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। जब हम ऑयल गरम करेंगे तो फ्लेम हाई रहेगी और जब हम पकौड़ों को डाल चुके होंगे तो फ्लेम को हम मीडियम कर लेंगे। लो बिल्कुल भी नहीं करना है, वरना पकौड़े तेल एब्जॉर्ब कर लेंगे। और इस तरह से पकौड़ों को डालकर मीडियम फ्लेम पर उलटते पुलटते हुए इसे हम क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो प्याज वाले पकौड़े बनकर तैयार हैं। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और जिस बर्तन में हम निकालेंगे उसमें पहले हम पेपर नैपकिन ज़रूर लगा लेंगे, जिससे इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। तो लीजिए, बनकर तैयार है हमारे प्याज के पकौड़े। इसे आप आलू और प्याज के बोंडे भी कह सकते हैं। और अब हम डालेंगे टमाटर की पकौड़े को।
सेम उसी तरह से ही हम इसे भी बनाएंगे जैसे हमने प्याज वाले पकौड़े बनाए हैं। बीच बीच में उलटते पुलटते रहेंगे जिससे ये बराबर से सिक सके। और ये देखिए हमारे टमाटर के पकौड़े भी बनकर तैयार है। इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और अब हम बनाएंगे आलू वाले पकौड़ों को। मिश्रण को हम हाथों में थोड़ा सा लेंगे और हल्के हाथों से इसे शेप देते हुए ऑयल में डालेंगे। ऑयल में डालने के बाद ये थोड़ा खुल जाते हैं और खुलने के बाद ये सुपर क्रिस्पी फ्राई होकर बनते हैं। आप देख पा रहे होंगे, वैसे पकौड़े बनाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। कोई आप पहली बार पकौड़े नहीं बना रहे हैं, कई बार आपने बनाए होंगे। बस हमें फ्लेम का थोड़ा ध्यान रखना होता है, बीच बीच में उलटते पुलटते रहना चाहिए जिससे पकौड़े सब तरफ से बराबर सिक सके। आलू प्याज के लच्छा पकौड़े भी हमारे बनकर तैयार हैं। इन्हें भी हम निकाल लेते हैं और कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। ये रहे टमाटर के पकौड़े, ये रहे आलू और प्याज के बोंडे भी आप इसे कह सकते हैं। और ये रहे लच्छे वाले आलू और प्याज के कुरकुरे सुपर क्रिस्पी पकौड़े, साथ में धनिए और पुदीने की हरी चटनी। और हाँ, साथ में चाय और कॉफ़ी ज़रूर बनाइएगा क्योंकि इसके बिना पकौड़ों का मज़ा अधूरा है। तो बनकर तैयार है बारिश के लिए गर्मा गर्म पकौड़े। बच्चों और परिवार के साथ आप बनाकर इसका आनंद ले सकते हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें। भाई मुझसे तो रहा नहीं जा रहा है, मैं चली खाने और आप जाइए इसे बनाने। जब तक बारिश में आप पकौड़ों का आनंद लेंगे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।